हाय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे। रोज़ रोज़ एक ही काम कर कर के हो गए हैं बोर, तो आज लेकर आए हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग सा kitchen tips जो देखकर आप लोगों का डेली लाइफ का काम होगा आसान, साथ में समय की बचत होगी। तो आज का जो फर्स्ट आइडिया है वो है लहसुन छीलने को लेकर। देखिए लहसुन छीलने में हमें बहुत ही टाइम लगता है और नाखून भी दर्द करने लगता है। तो आज ईजिली हम बताने वाले हैं छन्नी की मदद से लहसुन छीलने का आसान सा तरीका लेकर आए हैं, और वो भी दोस्तों बहुत ही कम टाइम में लहसुन ढेरों मिनटों में, घंटों का काम मिनटों में कर सकेंगे और बहुत ही आसानी से लहसुन को छील लेंगे। तो यहाँ पे अलग दाने को हम अलग कर लिए हैं और अब हमें लेना है यहाँ पे स्टील का जो छन्नी होता है वो छन्नी है। स्टील के छन्नी में हम छील के दिखाएंगे। यहाँ पे इस तरीके से देखिए लहसुन की कलियाँ को ले लेना है और इस तरीके से दबाइएगा ना तो इसका ऊपर का हिस्सा जो है पूरा अच्छे से टूट जाएगा और इस तरीके से देखिए छिलका आसानी से निकल जाएगा। तो बहुत सारा इस तरीके से लहसुन को छील पाएंगे बहुत ही कम टाइम में। ये देखिए कितना अच्छा से एकदम से छिला जा रहा है। तो है ना दोस्तों कमाल का आइडिया। और ये जो आइडिया है ना लहसुन छीलने वाला, ये हमें बहुत ही पर्सनल बहुत ही पसंद आता है, क्योंकि बहुत जल्दी लहसुन छील के ढेरों सारा लहसुन छील के मिनटों में और रख दीजिएगा। और देखिए कितना आसानी से निकल भी जा रहा है छिलका पूरा जो है। तो दोस्तों आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि वो सब भी ना ये सब टिप्स का फ़ायदा ले सके। ये फ्री का जो जुगाड़ है, आइडिया है। तो चलिए देख लेते हैं फटाफट से नेक्स्ट आइडिया। और देख सकते हैं लहसुन कितना आसानी से आराम से एकदम छिला जा रहा है, ये देखिए। तो चलिए नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। नेक्स्ट आइडिया है यहाँ पे गैस को जला लिए हैं और यहाँ पे हम जो लिट्टी चोखा पकाने वाला जो ये झरना होता है इसे रख दिए हैं और इस पे लहसुन को हमें इस तरीके से हल्का भून लेना है। इससे क्या होगा कि लहसुन का छिलका नरम पड़ जाता है और इसे हम क्या करेंगे ना कि तरहथी से रगड़ के ही आसानी से छिला जाएगा लहसुन। और ये भी लहसुन छीलने वाला आइडिया है दोस्तों। तो ऐसे बहुत सारा टिप्स हम बता बना चुके हैं जो आप लोगों को लहसुन छीलने का आइडिया आप लोगों के साथ शेयर कर दिए हैं। देखिए कितना आसानी से लहसुन की छिलके इस तरीके से भी छील के निकालिएगा ना तो पूरा आसानी से छिलका उतर जाएगा और जल्दीबाजी में लहसुन को छील पाइएगा। नहीं तो अगर एक कर करके हमें लहसुन छीलना पड़ता है तो काफ़ी टाइम लगता है और घंटों बैठ के हमें लहसुन छीलना पड़ता है, नाखून भी दर्द करने लगता है। तो इस तरीके से इस आइडिया को फॉलो करके दोस्तों आप लोग भी अपने काम को आसान बना सकते हैं, घंटों का काम मिनटों में कर सकते हैं। तो आइडिया यूज़फुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स।
नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों, शैम्पू तो हम लोग लगा के बालों में नहा लेते हैं और इसका रैपर को हम लोग कूड़ेदान में फेंक देते हैं, तो इसमें भी काफ़ी मात्रा में शैम्पू बचा रहता है। तो देखिए रैपर को हम ले लिए हैं और रैपर को हमें इस तरीके से कट लगा लेना है। देखिए, और कट लगा के और इस पानी में ना घोल लेना है। देखिएगा काफ़ी सारा मात्रा में शैम्पू निकल जाता है। ये देखिए बहुत सारा, देखिए कितना झाग बन गया है। तो ये मेरा एक फ्री का ये सोल्यूशन बन गया है। और यहाँ पे इस शैम्पू का रैपर को छान लिए हैं और इसमें हमें डाल देना है थोड़ा सा डेटॉल लिक्विड, यानी कि दस बूंद के मात्रा में हमें डेटॉल लिक्विड डाल देना है। और ये मेरा सोल्यूशन बन गया। इससे हम साफ़ सफाई करेंगे अपने घर के फर्नीचर वगैरह हो गया या किचन के सेल्फ हो गए, इसमें डेटॉल डाल दिए हैं। जितना भी गंदगी लगा होगा, धूल मिट्टी, ये सारे ख़त्म हो जाएंगे और आपके जो फर्नीचर है एकदम चमकने लगेंगे। और ये जो पानी हमारा है इसे फेंकना नहीं है, ऐसे ही बेकार में किचन सिंक में डाल दीजिए, ताकि किचन सिंक से कान खजूरे कॉकरोच वगैरह निकलते हैं वो सारे डेटॉल के स्मेल से नहीं निकलेंगे। आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों, यहाँ पे ले लिए हैं थोड़ा सा गेहूं का आटा और अब इसमें हमें मिलाना है डिटर्जेंट पाउडर एक चम्मच और इसमें मिलाना है एक चम्मच भर के बेकिंग सोडा। तीनों चीज़ों को बढ़िया से मिला देना है और मिलाने के बाद ये मेरा बन गया है पावरफुल सोल्यूशन, बहुत ही अच्छा। इसे साफ़ करने वाले हैं अपने घर के किचन सिंक। किचन सिंक में अगर दा, दाग धब्बे लगे हो या खारे पानी का निशान लगा हो या किचन सिंक हमारा किचन सिंक का लाइट कम हो रहा हो, जैसे कि पुराना होने लगता है तो लाइट कम हो जाता है, तो ये जो सोल्यूशन बना के साफ़ करिएगा तो एकदम से इतना अच्छा से किचन सिंक में चमक आएगा ना कि लाइव प्रूफ आप लोग देखिए, एकदम से किचन सिंक एकदम नया जैसा चमकने लगेगा। जितना भी खारे पानी का दाग धब्बा निशान रहेगा सारा ख़त्म हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से हमें मांजना है। ये जो हम सोल्यूशन बनाए हैं आटे और डिटर्जेंट बेकिंग सोडा को डाल के, और देखिए कितना अच्छा से एकदम क्लीन हो गया है। तो चलिए धुल के दिखाते हैं आप लोगों को लाइव प्रूफ, जो हमारा किचन सिंक एकदम से चमकने लगेगा। तो इस टिप्स को फॉलो कीजिएगा दोस्तों। और जिनके भी घर में अगर किचन सिंक में खारे पानी का दाग धब्बा निशान लगा हो, पड़ा हो, तो वो नए जैसे चमका सकते हैं इस तरीके से, इस आइडिया से। देखिए कितना अच्छा से एकदम चमक गया है, एकदम से चकाचक लग रहा है, लग रहा है कि न्यू है हमारा किचन सिंक। तो आइडिया अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट टिप्स। नेक्स्ट आइडिया है दोस्तों पैसुल को लेकर। देखिए पैसुल में अगर जंक लग जाता है ना तो क्या होता है कि इसका धार भी काम करना बंद हो जाता है, धार भी अच्छा से काम नहीं करता है, क्योंकि हम लोग पैसुल को सब्जी काटने में यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे आज हम इसके जंक को छुड़ाएंगे कोलगेट की मदद से। तो पैंसुल पे हम थोड़ा सा कॉलगेट डाल दिए हैं और थोड़ा सा पानी और कोई भी स्क्रबर लीजिए और इस तरीके से हमें साफ़ कर लेना है बढ़िया से। ये देखिए बहुत ही अच्छा से इसका जंग जो है ना निकल जाता है और जंग निकल जाएगा ना तो इसका धार भी बहुत ही अच्छा से काम करने लगता है कोई चीज़ काटने में। तो चलिए अच्छे से मांझ लिए हैं इसको और अब हमें धो लेना है पानी से। और पानी से धोने के बाद दोस्तों इसे ऐसे ही नहीं छोड़ना है, क्योंकि अगर ऐसे ही छोड़ दीजिएगा ना इसमें दोबारा फिर से जंग का निशान जंग लग जाएगा। तो यहाँ पे कॉटन का कपड़ा ले लीजिए, इसे पोंछ दीजिए अच्छा से। और लोहे के अगर बर्तन हो ना तो लोहे के बर्तन में ये ज़रूर करना है ये आइडिया, अगर साफ़ कर रहे हो तो, जैसे कि तावा हो गया या लोहे के चाकू हो गए। और इसको पोंछ के पानी को और अच्छे से कुकिंग ऑयल लगा देना है ताकि दोबारा से जंक ना लगे। ये देखिए इस तरीके से।
तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, जरा सा भी यूजफुल लगा हो तो लाइक कीजिएगा, लाइक करने के साथ शेयर कीजिएगा और न्यू है तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों इसी तरीके से मैं न्यू न्यू टिप्स वाला वीडियो लाती रहूंगी। तब तक के लिए बाय बाय।